अध्याय 12 देख रहे हैं, India after independence, स्वतंत्रता के बाद। अब कॉन्स्टिट्यूशन बन गया, उसमें बहुत सारे फीचर डाल दिए गए। फिर बात आई प्लानिंग की विकास के लिए, क्योंकि हिंदुस्तान उतनी अच्छी अवस्था में नहीं था। सबसे पहली चीज़ थी कि पॉवर्टी बहुत ज़्यादा थी, यानी कि गरीबी बहुत ज़्यादा थी। तो किसी तरीके से हमको एक तो जो मॉडर्न टेक्निकल या कहें औद्योगिक बेस, इंडस्ट्रियल बेस बनाने की आवश्यकता थी। ये मेन काम था सरकार का। तो 1950 में सरकार क्या करती है, एक प्लानिंग कमीशन जिसे हम कहते हैं, जिसका आज नाम नीति आयोग है, एक प्लानिंग कमीशन का गठन करती है। और इसका काम यह होगा, प्लानिंग कमीशन का यही काम होगा कि वो नीतियां बनाएगी, यानी कि पॉलिसीज मेकिंग इसका काम होगा, और इन पॉलिसीज का एग्जीक्यूशन या फिर इन पॉलिसीज को लागू करना, इनको बनाना और उनको लागू करना, ख़ास तौर पे जहां तक अर्थव्यवस्था का सवाल है, इकोनॉमिक डेवलपमेंट का सवाल है, ये किसका काम होगा? योजना आयोग का, जो कि आज हम कहते हैं नीति आयोग। अच्छा, ये सबने मान लिया था या फिर नीति आयोग ने भी ये कह दिया था कि जो भारत की व्यवस्था होगी वो मिक्स्ड इकोनॉमी होगी। मिक्स्ड इकोनॉमी क्या होती है, इसको हम कहते हैं मिक्स्ड इकोनॉमी का मतलब ये होता है कि इसमें जो प्राइवेट प्लेयर्स हैं, निजी क्षेत्र, वो भी काम करेगा और बहुत सारे क्षेत्र ऐसे होंगे जो गवर्नमेंट के पास भी होंगे, यानी गवर्नमेंट के भी ऑफिसेज होंगे, गवर्नमेंट के भी उद्योग होंगे, गवर्नमेंट के भी इस्टेब्लिशमेंट होंगे। इसी तरीके से प्राइवेट फर्म भी काम करेगी, यानी प्राइवेट लोग भी काम करेंगे। तो ये मिश्रित अर्थव्यवस्था या मिक्स्ड इकोनॉमी का मॉडल था, राइट। दोनों ही प्रोडक्शन या, या ये कहें मैन्युफैक्चरिंग या फिर रोजगार के क्षेत्र में दोनों के दोनों क्षेत्र काम करेंगे, ओके। अब कौन सी इंडस्ट्री प्राइवेट के हाथ में होगी, कौन सा एस्टैब्लिशमेंट, कौन सा उद्योग गवर्नमेंट के हाथ में होगा, ये कौन तय करेगा? ये तय करना था प्लानिंग कमीशन को। किसको करना था? जिसका आज नीति आयोग नाम है, उसी का, उसको पहले प्लानिंग कमीशन कहते थे। तो इसका काम था, जब हम 1950 की बात मैं कर रहा हूं। अब 1956 में या 51 से ही शुरू हो गया था वैसे, पहली पंचवर्षीय योजना याद लागू हुई। फिर 1956 में दूसरी पंचवर्षीय योजना लागू हुई, यानी कि 5 साल में क्या-क्या होने वाला है, एक पूरा रोड मैप तैयार किया गया कि 5 साल में क्या होने वाला है। तो 1956 में जो सेकंड दूसरी पंचवर्षीय योजना या ये कहें कि जो 5 ईयर प्लान डिसाइड हुआ, उसमें मेन जो थ्रस्ट था वो दो चीज़ों पे था। एक तो iron and steel, basically steel ही कह देते हैं इसको, यानी इस्पात, लोहा और इस्पात, यानी कि इस्पात उद्योग पे था, लोहे से ही इस्पात बनता है। और दूसरा था डैम्स। डैम्स यानी क्योंकि हिंदुस्तान में मैंने जैसे बताया था, शुरुआत में भी हमने डिस्कस किया था कि मानसून के ऊपर सारी इरिगेशन, सारा कृषि डिपेंडेंट थी, तो डैम बनाने बहुत ज़रूरी थे सिंचाई के लिए। इससे इलेक्ट्रिसिटी भी पैदा होती है और बहुत सारे काम होते हैं इससे, मैं अभी बताता हूँ आपको। तो अगर आप यहाँ देखें, यहाँ जो हम स्टेट की बात कर रहे हैं ना, जो स्टेट लिखा गया है वो हम देश की बात कर रहे हैं। जैसे आज अलग अलग स्टेट है हमारे यहाँ, उसकी बात नहीं कर रहे हैं, हम पूरे देश की बात कर रहे हैं। यहाँ जो आप चित्र देख रहे हैं, ये चित्र आपको क्या दिखा रहा है? ये गांधी सागर बांध है। ये जो पहले चार डैम बने थे जो चंबल रिवर में मध्य प्रदेश, उस पे एक डैम का चित्र है। 1960 में कंप्लीट हुआ, तो डैम पे बड़ा थ्रस्ट हुआ। और एक कंप्लीटेड डैम आपको दिखाता हूं। डैम यानी कि बांध, ये महानदी रिवर पे बांध बना हुआ है ताकि जो पानी आता था और जिससे बाढ़ आती थी उस पानी को रोकने के लिए, कंट्रोल करने के लिए काम हुआ था। और ये ब्रिज और डैम यानी जो बांध हैं और ब्रिज, एक जगह से दूसरे जाने के जगह जाने के लिए जब हम एक व्यवस्था बनाते हैं उसको हम ब्रिज कहते हैं। तो पुल, पुल अगर इस हिंदी में बोला जाए तो पुल, तो वो जो है वो नए हिंदुस्तान के एक मानक बन गए, सिंबल बन गए। यहाँ पर मैं आपको जो चित्र दिखा रहा हूँ इसको ध्यान से देखिए। ये है भाखड़ा नंगल बांध, ठीक है, अलग अलग नदियों पे बने हैं ये, लेकिन बड़े इंपॉर्टेंट बांध हैं ये, ठीक है। नागार्जुन सागर, तुंगभद्रा, यहाँ पर हीराकुंड देख रहे हैं, ये दामोदर वैली प्रोजेक्ट है। तो इस तरीके से कई सारे बांध, इसमें काम ये था, एक तो पानी रोकना था बाढ़ के लिए, ऊपर से पानी सप्लाई करना था इरिगेशन के लिए, दूसरा यहाँ पर नौकायान होती है, ये रिक्रिएशन की भी जगह है, लोग यहाँ आके बड़ा अच्छा उनको लगता है, और फिर यहाँ से इलेक्ट्रिसिटी भी प्रोड्यूस होती है। बहुत सारे काम एक साथ बांध में हो जाते हैं, लेकिन आजकल हमने देख लिया कि बांध के बहुत सारे पर्यावरणीय नुकसान भी है। तो कई लोगों ने ये सोचा कि भाई ये जो एग्रीकल्चर है इस पे बहुत कम ध्यान दिया गया है, और साथ में जो प्राइमरी एजुकेशन है, शुरुआत में जो बच्चों के, के लिए पढ़ाई होती है, इस पे बहुत कम ध्यान दिया गया है। कई लोगों ने कहा कि एग्रीकल्चर, कृषि और प्राइमरी एजुकेशन, इस पे ध्यान नहीं दिया जा रहा है। और कई लोगों ने कहा कि भाई जो आप कर रहे हो आप, उसका आगे पर्यावरण पे यानी कि इन्वायरमेंटल इम्प्लीकेशन, जैसे मैंने आपको बांध के बारे में बताया। अब बांध में क्या है कि जैसे आप ये पानी है, ये बांध बना दिया, अब पानी अपने साथ मिट्टी लेके आती है, गाद लेके आती है, वो सारी गाद यहाँ जमा हो जाती है, ठीक, गाद जमा हो जाती है और वे एक गाद एक लेवल पे पहुंच जाती है। उसके बाद जितना जब ये बांध बनाते हैं तो आसपास के बहुत सारे क्षेत्र जो होते हैं वहाँ पर आपको लोगों को हटाना पड़ता है। तो बहुत सारी चीज़ें ऐसी हो जाती है जो जो पर्यावरण को नुकसान करती है, राइट।
तो यहाँ पर आपको एक चित्र दिखाऊंगा, इनका नाम है मीरा बेन। वैसे ये एंग्लो इंडियन है, अब गोरी महिला हैं, लेकिन ये गांधी जी के बहुत करीब थी। इन्होंने ये कहा, इन्होंने एक बात कही, महात्मा गांधी की फॉलोअर थी मीरा बहन, ध्यान रहेगा आपको, ये मीरा बहन है, कौन है ये? तो इन्होंने 1949 में कहा था कि देखिए साइंस यानी विज्ञान और मशीनरी यानी जो भी आप किसी भी चीज़ के लिए मशीनें लाते हैं, ठीक है, ये ठीक है आज के लिए तो बहुत अच्छा है, लेकिन आगे जो नेचर बैलेंस है, पर्यावरण का बैलेंस है, प्रकृति का बैलेंस है, ये कहीं ना कहीं हमको नुकसान पहुंचाएगा। और ये जो बात इन्होंने कही थी 1950 के दशक में, आज, आज ये फलीभूत हो रही है। आज हम देख रहे हैं वाकई में इसने ये अटैक किया है। आज ग्लोबल वार्मिंग हम देख रहे हैं, कार्बन फुटप्रिंट, कार्बन उत्सर्जन हम इतना देख रहे हैं, ये सब इसी के कारण हुआ है। लेकिन फिर भी उस ज़माने में जो चीज़ें पता नहीं थी या फिर शुरुआत हुई थी, आज हमको ध्यान रखना है कि आगे हम ऐसा काम ना करें। तो यहाँ पर एक चित्र मैं आपको दिखाऊंगा, आप यहाँ देख रहे हैं जवाहरलाल नेहरू साहब। अच्छा, ये जो आप देख रहे हैं ना, ये है Bhilai steel plant. Bhilai steel plant जो है वो सोवियत यूनियन उस ज़माने में जो था उसके सौजन्य से या उसके पार्टनरशिप में या उनके मदद से इसका, इसको यहाँ पर एस्टैब्लिश किया गया था। और छत्तीसगढ़ उस ज़माने में बहुत ही रूरल इलाका था, बहुत ही कहें कि पिछड़ा इलाका था। वहाँ पर ये भिलाई स्टील प्लांट लगते ही आप देखेंगे कि यहाँ पर आपका रायपुर है जो आज राजधानी है छत्तीसगढ़ की, यहाँ नागपुर है। रायपुर के जस्ट एक घंटे बाद या आधे घंटे बाद, एक घंटे के दरमियान में यहाँ भिलाई स्टील प्लांट आता है और इसका बाकायदा स्टेशन है। और आप देखेंगे ये पूरा एरिया इतना डेवलप हो गया है कि पूछे मत। दुर्ग हो गया, रायपुर हो गया, ये बड़े फेमस हो गए केवल इसलिए क्योंकि उस जगह पे जो बड़े विजनरी लोग थे उन्होंने यहाँ पर ऐसी जगह लगाया जहाँ पर लोगों को रोज़गार मिले। अब ये पूरा इलाका जो है वो यहाँ पर या तो लोग इसमें काम करते हैं या फिर इसी से कहीं ना कहीं कनेक्टेड है। अब हुआ ये कि जब हिंदुस्तान को आज़ादी मिली, अब आपको पता है 1945 में सेकेंड वर्ल्ड वॉर ख़त्म हुआ था, है ना। अब 1945 में सेकेंड वर्ल्ड वॉर ख़त्म होता है और हिंदुस्तान को आज़ादी मिलती है 1947 में, बहुत कम अंतराल है। अब क्योंकि 1945 में जो वर्ल्ड वॉर ख़त्म हुआ उसके बाद ये व्यवस्था हो गई, या, या ये लोगों के बीच में एक बहुत, पूरे वर्ल्ड के बारे में बता रहा हूँ कि क्योंकि सेकेंड वर्ल्ड वॉर इतना घातक था, जर्मनी और जो बाकी प्लेयर थे इतने, इतना घातक काम हुआ था उस ज़माने में कि इन्होंने कहा कि भाई सब लोगों ने मिलकर कहा कि भाई हमको एक यूनाइटेड नेशन की आवश्यकता है, एक ऐसी अंतर्राष्ट्रीय संस्था जो सब लोगों का ध्यान देगी। तो 1945 में इसका एस्टैब्लिशमेंट हो गया था, इसको बना दिया गया था। लेकिन अभी भी ये बचपने में थी, यानी कि शैशव अवस्था में थी, ठीक है।
तो क्योंकि ये शैशवावस्था में थी और बड़े-बड़े प्लेयर थे, तो 1950 और 1960 के दशक के बीच में दो बड़ी-बड़ी जो पार्टीज थी, दो बड़े-बड़े ग्रुप थे, उनके बीच में कोल्ड वॉर शुरू हो गया। अब कोल्ड वॉर क्या होता है? कोल्ड वॉर ये होता है, जैसे मान लीजिए आप हैं, आपके पड़ोसी हैं, आपके बीच में कोई लड़ाई नहीं हुई है, कोई झगड़ा नहीं हो रहा, लेकिन इनके घर में कोई गाड़ी आती है, आपको दिक्कत होती है, आपके घर में कुछ पार्टी होती है, इनको दिक्कत होती है, मतलब दोनों एकदम बॉइलिंग पॉइंट पे हैं, बस एक मौका लग जाए दोनों आपस में लड़ जाएंगे। तो ये कोल्ड वॉर इसे कहते हैं। कोल्ड वॉर जो था वो किसके बीच में था? वो महाशक्तियों के बीच में था, यूएसए, यूएसए और उस ज़माने में जो यूएसएसआर था, आज यूएसएसआर नहीं है, आज रशिया है। तो यूएसए ने क्या किया कि अपने जो भी एलाइज थे, मान लीजिए आपका ब्रिटेन हो गया या फ्रांस हो गया, इनको इनके साथ मिला के ना एक इन्होंने अपनी एक सैनिक शक्ति बना ली थी। यूएसएसआर ने भी यही किया, उसने भी एक कई कंट्रीज के साथ अपनी सैनिक शक्ति बना ली। तो इन्होंने मिलिट्री अलायंस बनाया। क्या बनाया? सैनिक अलायंस बना दिया। अब क्योंकि इस जस्ट दो साल बाद हिंदुस्तान आज़ाद हो गया, तो हिंदुस्तान ने क्या किया? हिंदुस्तान या तो यहाँ जाता या तो यहाँ जाता। लेकिन नेहरू साहब जो थे, हमारे जो पहले प्रधानमंत्री थे, उन्होंने कहा नहीं। इन्होंने बहुत बहुत मैंने कहा ना विजनरी आदमी थे, ये हिंदुस्तान के विदेश मंत्री भी थे या कहें फॉरेन मिनिस्टर भी थे। इन्होंने क्या कहा कि हम गुट निरपेक्ष नीति, जिसे कहते हैं नॉन अलाइनमेंट, यानी अगर मान लीजिए मैं यहाँ पर हूँ, मैं इसकी तरफ झुक जाऊँ तो इसकी तरफ अलाइन हो जाऊँगा, इसकी तरफ झुक जाऊँ तो इसकी तरफ अलाइन हो जाऊँगा। इन्होंने कहा मैं किसी की तरफ नहीं झुकूंगा, हम नॉन अलाइन रहेंगे, गुट निरपेक्ष रहेंगे, हम किसी भी की तरफ नहीं जाएंगे। तो आप देखिए इजिप्ट हो गया जिसे मिस्र कहते हैं, युगोस्लाविया, इंडोनेशिया, घाना, इंडिया, ऐसे बहुत सारे जो ज़माने में कहें आज़ाद हुए, उन्होंने कहा कि हम भी नॉन अलाइन की ट्रीटी को साइन करेंगे और हम किसी भी उसमें नहीं जाएंगे। ऐसा नहीं है, अच्छा नॉन अलाइन का मतलब ये नहीं है कि इनसे अलग रहना, बल्कि बल्कि ये हुआ कि इनके यू अमेरिका और सोवियत के बीच में बहुत सारी ऐसी मीडिएटिंग का काम, यानी जो जैसे एक मीडिएटर का काम करते हैं ना कि भाई दोनों के बीच में लड़ाई ना हो, झगड़ा ना हो, उसका काम हिंदुस्तान ने बहुत बखूबी किया है। तो यहाँ पर कुछ चित्र दिखाना ज़रूरी है। आप यहाँ देखिए, ये जो साहब हैं इनका नाम है, ये तो आप समझ गए नेहरू साहब हैं, ये है कृष्ण मेनन साहब। अब कृष्ण मेनन साहब जो है उन्नीस सौ बावन से लेकर उन्नीस सौ बासठ के बीच में यहाँ पर ये इन्होंने हमारे देश को रिप्रेजेंट किया यूएन में, ठीक है, यूनाइटेड नेशन में, जो मैंने आपको संस्था बताई, और बड़े फेमस आदमी थे। इसके अलावा यहाँ जो आप चित्र देख रहे हैं, यहाँ पर बहुत सारे लोग मिले हैं। ये बांडुंग इंडोनेशिया में हुआ था एक मीटिंग, और सबने यही कहा कि भाई हम किस तरीके से, जब क्योंकि अभी भी आज़ाद हुए, कैसे हम आगे बढ़ें, कैसे हम नॉन अलाइनमेंट की ट्रीटी को फॉलो करें, और कैसे जो वेस्टर्न डोमिनेशन है उसको कम किया जाए, जो विदेशी डोमिनेशन था, प्रतिद्वंदिता है, उसको कैसे हम कम करें। तो उनतीस नए जो स्टेट आपके आज़ाद हुए थे, उन्होंने मिलकर यहाँ पर एक मीटिंग की थी।
अब आप देखें कि अब कितना इस साल 2021 में हम पचहत्तरवा फिफ्टी सेवेंथ इंडिपेंडेंस डे मनाने जा रहे हैं, यानी कि 15 अगस्त 2021 को पचहत्तरवा हमारा इंडिपेंडेंस दिवस डे होगा। ये मैंने आपको बहत्तरवा रिपब्लिक डे बताया केवल इसीलिए क्योंकि आपको थोड़ा पता रहे कि रिपब्लिक डे के दिन हमारे यहाँ होता क्या है। लेकिन हम रिपब्लिक डे के बारे में बात नहीं कर रहे हैं, ये तो जहाँ पर हमारा संविधान लागू हुआ। हम बात करें स्वाधीनता या स्वतंत्रता दिवस। तो जब हम ये देखते हैं तो क्या हम एक देश के नाते उतने सक्सेसफुल हो पाए हैं? देखिए, इंडिया जब बना तो कई लोगों ने कहा कि भाई ये टुक, इसके टुकड़े टुकड़े हो जाएंगे। कई ऐसे बहुत सारे समझदार लोग थे, या ये कहें कि बहुत सारे ऑब्जर्वर थे, या कहें एक्सपर्ट थे, उन्होंने कहा कि इंडिया जो है वो टूट जाएगा। कई लोगों ने कहा कि भाई इंडिया मिलिट्री रूल पे आ जाएगा, यानी कि सैनिक शक्ति इसे घेर लेगी। लेकिन हुआ ऐसा नहीं। हम देखें कौन सा हमारा जो सत्रहवां जनरल इलेक्शन हुआ है 2019 में सत्रहवां जनरल इलेक्शन हुआ है और सरकार बनी, मोदी सरकार बनी। तो अभी भी हमारा देश बहुत सही तरीके से चल रहा है। हमारे यहाँ जो प्रेस है, मीडिया है, गोदी मीडिया की बात नहीं कर रहा हूँ, बाकी जो मीडिया है वो बिल्कुल स्वतंत्र है। और जुडिशरी, एक दो अगर केसेस हटा दिए जाएं तो जुडिशरी बिल्कुल इंडिपेंडेंट है, यानी कोई कोई भी इनके ऊपर नहीं है, किसी कंट्रोल में नहीं है। एक चीज़ तो ये हो गई। दूसरा ये है कि आज भी ये सब तो हो गया, हमने बड़े अच्छे काम कर लिए, लेकिन जो अनटचेबिलिटी है जिसको कॉन्स्टिट्यूशन में हटा दिया गया था, छुआछूत की जो बात थी, वो आज भी है। दलितों के ऊपर, मुसलमानों के ऊपर जो ये कहे कि इनके ऊपर जो नुकसान होता है, इनके साथ जो भेदभाव होता है, ख़ास तौर पे दलितों और मुसलमानों के साथ, वो आज भी उतना ही है। यानी कि वो अभी भी मारकाट सहते हैं, अभी भी उनको डिस्क्रिमिनेशन या कहें निषेध इनको सहना पड़ता है। आप देखें जो दलित हैं वो तो मुसलमान को तो छोड़ ही दे दिए, वो तो हिंदुस्तान के एक सेकेंडरी नागरिक हो गए आजकल के ज़माने में। लेकिन जो दलित हैं उनको ना तो किसी जगह पे, ना किसी टेम्पल पे, यानी जो पार्क हो गए, टेम्पल हो गए, मंदिर हो गए या पब्लिक स्पेस, वहाँ उनको जाने नहीं दिया, दिया जाता। और जो रिलीजियस ग्रुप है, कई ऐसी राजनीतिक पार्टियां हैं जो हिंदुत्व या हिंदू की बात करती है, कई ऐसी राजनीतिक पार्टियां हैं जो मुसलमानों की बात करती हैं। तो जो हिंदू मुस्लिम में जो डिवाइड है वो और बढ़ गया है और बढ़ता चला जा रहा है। और ज़रा सी बात होती है लड़ाई झगड़ा हो जाता है। जो रिच है और पुअर, उनमें जो डिफरेंसेस हैं वो बढ़ते चले जा रहे हैं। आपको मैं ज़रा दिखाता हूँ कि एक आदमी जो है उसके बच्चे बहुत ज़बरदस्त बढ़िया स्कूलों में, प्राइवेट स्कूलों में पढ़ रहे हैं, अच्छी अच्छी जगह खाना खा रहे हैं, बाहर विदेशों में वो हॉलीडे मनाने जा रहे हैं। लेकिन कई ऐसे लोग हैं जो बेचारे बिलो पॉवर्टी लाइन, मान लीजिए जो चार सौ, दो सौ या तीन सौ रुपये ऐसा होता है, मुझे आइडिया एग्जैक्टली नंबर नहीं पता क्योंकि ये हर साल चेंज होता है, तो मान लेते हैं दो सौ रुपये, जो दो सौ रुपये से भी कम कमाता है या सौ रुपये से कम कमाता है, सौ रुपये मान लेते हैं क्योंकि one point two five dollar है एक्चुअली, सौ रुपये से कम कमाता है हर दिन, उसको हम बीपीएल में लाते हैं, यानी कि बिलो पॉवर्टी लाइन में है। तो बहुत सारा जनसंख्या अभी भी बिलो पॉवर्टी लाइन है और सारे के सारे जो आप स्लम्स देख रहे हैं वो सब गरीबों में हैं। ना तो वहाँ वो बच्चों को स्कूल भेज सकते हैं, ना शिक्षा की व्यवस्था है, ना स्कूलिंग है, ना हेल्थ की व्यवस्था है। तो आपको मैं एक चित्र दिखाऊंगा, बड़ा अच्छा चित्र इसमें दिया हुआ है। ये है मुंबई के बड़े बड़े जो गगनचुंबी इमारतें हैं उनके बीच में धारावी। धारावी मुंबई की सबसे बड़ी, बल्कि मुंबई छोड़िए पूरे विश्व की सबसे बड़ी स्लम है। ये झुग्गी झोपड़ियों में पता नहीं लोग कैसे रहते होंगे, हम तो कल्पना भी नहीं कर सकते। यहाँ पे झुग्गी जो झोपड़ी जो है उसके जस्ट बगल में अंबानी का एक एंटीलिया करके एक बहुत गगनचुंबी बिल्डिंग है। और ये जो अंबानी साहब हैं ये अभी कुछ समय पहले विश्व के चौथे नंबर के सबसे अमीर आदमी बन गए थे। तो हिंदुस्तान में सब, सबसे अमीर लोग भी बसते हैं और वो लोग जो अपना मैला खाते हैं वो भी बसते हैं। तो ये जो दिक्कत है ये अभी भी हमारे पास विद्यमान है। पैसे वाले पैसे वाले होते चले जा रहे हैं। तो हम ये देख रहे हैं कि भाई रिपब्लिक ऑफ इंडिया इतना ज़्यादा सक्सेस तो हुआ नहीं है। मतलब जब हम जिस हिसाब से हम देश हमने बनाया था उस हिसाब से इतना फ़ायदा तो हुआ नहीं है। लेकिन एक और अच्छी बात कही इन्होंने NCERT ने कि फेलियर भी नहीं हुआ। हम बिल्कुल तरीके बिल्कुल भी ये नहीं कह सकते कि सक्सेस हमें नहीं मिला, लेकिन हम फेल भी नहीं हुए, अभी हम कार्यवाही जा रही है। अब हमारे ज़रा पड़ोसी देश पे चलते हैं, वहाँ पर क्या हुआ। हिंदुस्तान में जब नेहरू जी ने कहा कि भाई हम हिंदू पाकिस्तान नहीं बनने देंगे, तो इन्होंने ये बस काम करके पूरे देश को साथ जोड़ लिया। यानी अब हिंदू और मुसलमान सब साथ में रहते हैं। और जो साउथ इंडिया है वहाँ पर जो भाषा है वो हिंदी भाषा बिल्कुल लागू नहीं की गई, केवल उसको राजभाषा बनाया गया। तो ये समझदारी करके देश को एक साथ रखा गया है। यही नासमझी दिखाई श्रीलंका ने, यही नासमझी दिखाई आपके पाकिस्तान ने, और किस तरीके से वो देशों का हाल हुआ वो आप जानते हैं। मैं आपको बताता हूँ कि 1956 की बात है, जब हिंदुस्तान में पुनर्गठन स्टेट्स का चल रहा था लैंग्वेज बेसिस पे, लिंग्विस्टिक बेसिस पे, कि भाषाई तौर पे अलग-अलग स्टेट बनेंगे। तो उसी समय जो श्रीलंका है उस ज़माने में इसको सिलोन, सिलोन कहा जाता था। हिंदुस्तान के यहाँ पर श्रीलंका है, ठीक है, मोस्टली सिंहाला और तमिल लोग रहते हैं यहाँ पर। तो इन्होंने क्या किया, श्रीलंका वालों ने यहाँ पर जो है, आपको पहले मैं ज़रा वेरिएशन दिखा देता हूँ तब आप ज़्यादा समझ पाएंगे। यहाँ पर जो मेजॉरिटी है पचहत्तर प्रतिशत लोग सिंहलीज बोलते हैं या सिंहाला लोग हैं, मोस्टली बुद्धिस्ट हैं। करीबन ग्यारह और चार जोड़ दीजिए क्योंकि ये तमिल है, लेकिन इसमें कुछ श्रीलंकन तमिल है, कुछ हिंदुस्तान से जो बागानों में गए थे वो तमिल है। तो इनको जोड़ दिया जाए तो तकरीबन पंद्रह परसेंट तमिल बनते हैं। वो सेम सिचुएशन हिंदू मुस्लिम की हमारे यहाँ है। तकरीबन अस्सी परसेंट हमारे यहाँ हिंदू हैं, चौदह परसेंट तकरीबन मुस्लिम हैं। इसलिए दरार पैदा होती है क्योंकि लोग आग लगाने वाले बहुत सारे यहाँ पर हैं, हिंदुस्तान में भी और श्रीलंका में भी होंगे। तो यहाँ पर क्या किया इन्होंने, जो सिंहली भाषा है पचहत्तर परसेंट लोगों की जो भाषा है सिंहलीज भाषा, वो पूरे देश पे लागू कर दी। कहने का मतलब ये है कि अच्छा एक चीज़ और दिखा दूँ आपको कहाँ ये लोग रहते थे, ये भी आपको जानना ज़रूरी है। ये जो आप देख रहे हैं ये वाला इलाका ना, ये पीला और ये जो ऑरेंज सा इलाका देख रहे हैं, ये तमिलों का इलाका है। इसमें श्रीलंकन और इंडिया दोनों में मिला लेता हूँ। और ये जो ग्रीन इलाका है वो सिंहलीज का इलाका है, सिंहाला लोग का। तो अब अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर इन्होंने जब सिंहाला को मीडियम मतलब पूरा राष्ट्रभाषा घोषित कर दिया, इन्होंने कहा स्कूल हो, कॉलेज हो, कुछ भी एग्जामिनेशन हो रहा हो, कुछ भी हो रहा हो, कोर्ट हो, वहाँ पर सिंहाला भाषा चलेगी। अब यहाँ पर जो माइनॉरिटी है, यानी कि तकरीबन पंद्रह परसेंट जो माइनॉरिटी है तमिल, उन्होंने कहा भाई ये कैसे, ये नॉर्थ में रहते थे यहाँ पर इस जगह पे, इन्होंने कहा ये कैसे भाई। तो कई लोगों ने कहा कि भाई आप ये डिवाइड करना चाहते हो क्या सिलोन को, और उसके बाद कई लोगों ने कहा कि भाई ये तो टूटेगा। और फाइनली आपको पता है कि 25 साल से ज़्यादा यहाँ पर सिविल वॉर चला। कहाँ कहाँ सिविल वॉर चला? इस देश में। तो सिविल वॉर के कारण इस देश का जो हाल हुआ, तमिल स्पीकिंग माइनॉरिटी को आप अगर सिंहाला डाल दोगे कि भाई तुम सिंहाला बोलो, इसी तरीके पाकिस्तान में जब यहाँ पर जब बांग्लादेश में उर्दू, क्योंकि वहाँ की भाषा बांग्ला थी बेसिकली, उन पर उर्दू लादने की कोशिश की, तभी ये वेस्ट पाकिस्तान फिर पाकिस्तान बना और जो ईस्ट पाकिस्तान है वो बांग्लादेश बना, राइट। तो आप ये देखेंगे कि हिंदुस्तान में ऐसा नहीं हुआ, हिंदी हमने इम्पोज नहीं की। अगर हिंदी इम्पोज करते तो वही हाल होता जो सिलोन यानी कि जो श्रीलंका और पाकिस्तान का हुआ। हमारे यहाँ कोई भी ऐसा हिसाब किताब नहीं है, मुसलमान हिंदू साथ में रहते हैं, अलग अलग भाषी लोग साथ में रहते हैं। और आजकल की जनरेशन है, जो पुरानी जनरेशन है वो तो खैर वो सब अपनी बायस हो गई हैं, कोई हिंदू ख़ासतौर पर मुस्लिम विरोधी हो गए हैं और जो अपर कास्ट है वो लोअर कास्ट के विरोधी हो गए हैं, वो सब हो रहा है। लेकिन आजकल की जनरेशन जो है, मैं और आप जो जनरेशन है, हम जानते हैं कि इसमें कुछ नहीं रखा भाषा में और रिलीजन में। हमको इस देश को इकोनॉमिक पावर बनाना है, हमको टेक्नोलॉजिकल पावर बनाना है और इसी बारे में हमें सोचना है। चलिए साहब, ये बात हुई इस चैप्टर की। बहुत शुक्रिया, बहुत मेहरबानी आप सभी की।